लेकर तरह तरह की कहानिया गड़ी जा रही है। ये संगीत की रोचक धुनों को सुनने कमाध्यम बन रहा है। देखें डिज्याना नियूस की खबर। परे तक स्तल मांडू का इतिहास तो हजारों साल पूराना है। कहते हैं कि बाज भादू शाह एक संगीत प्रेमी था। इसलिए मांडू को प्रणाय नगरी के नाम से भी जाना जाता है। मांडू में कई राजाओ का शाशन रहा और इस नगरी में आज भी कई चोकाने वाली वस्तुए इतिहासों से जूरी हुई है। मालीपुरा पंचाय शेत्र के अंतरगत इस जगह को बाजनिया बीड के नाम से जाना जाता है। जलती है जेसे कोई तबला या ढूलक बजा रहा है। जानकारों का कहना है कि यहां पत्थर कई सालों से यहीं रखा हुआ है। और इस बाजर जिससे बजाने वाले पत्थर के कारण खाई के नीचे बने गाउ का नाम भी बाजना रखा गया है। लोगों का कहना है कि इस पत्थर का उप्योग राजा महराजा या तो सुचना तंत्र का उप्योग करते थे या फिर यहां के राजा बाजभादु शाह जो एक संगीत प्रेमी भी था। सकता है राजा एक जैसे अन्य पत्थरों को अपने संगीत के लिए उप्योग में लेते हैं। लेकिन जो भी इस पत्थर के बारे में जिस किसी से सुना है या देखा है इसे बजाने के बाद उससे अद्बुत पत्थर ही मान रहे हैं। इस बजने वाले पत्थर के बारे में कई लोग अपनी अलग-अलग प्रतिक्रिया दे रहे हैं। कोई इसे चमतकार मान रहा है तो कोई इसे प्राक्रतिक देन बता रहा है। निश्चीत तोर पर कई सवाल पत्थर को लेकर मन में आते हैं। क्या कोई पत्थर किसी वाग यंत्र की तरह ध्वनी निकाल सकता है। इस पूरे मसले को लेकर पाशान अधिकारी विशाल वर्मा ने चर्चा की, तो उन्होंने इस पूरे मामले को विस्तार से बताती हुए कहा, कि यहाँ पत्थर लाइन स्टोन में डेरा लाइट श्रेनी का है, जब ज्वाला मुखीत से यहाँ पत्थर बना, तो उसमें यह खा इस देश में पानी में पत्थर जहां तेरते, कुछ पत्थर किसी बाजे की तरह स्वल निकालते हैं, जो किसी वागी अंत्र से कम नहीं है, यह अपने आप में एक चमतकार ही है. बाजना की बीड़ और बाजने वाला गाउं, इससे ही इसकी पहचान हुई है, कहीं न कहीं उस समय में, जब मांडू और स्टेट समय हुआ करता था, बाज भाहदूर और उपमती का जब था, उस समय इस फत्तर का महत्व रहा होगा, संगीत के लिए लिया जाता होगा, या कह कुछना तंतर के लिए इसका उपयोग किया जाता था, आज मांडू में प्रतिवर्स, लाखो सेलानी आते हैं, देसी विदेसी प्रेटक भी आते हैं, और मांडू से बिलकुल नजदिक काकडाखों के सामने, एक से डेड़ किलोमेटर दूर ये इस्थान है, पथरीली जग आके इसे बजाए, तो तमाम तर है कि इसमें से संगीत और वादग निकल सकते हैं, और यही इसके अपने पत्थर जो है, यह अपने आप में एक मिसाल के सुरूप है यह, और यहाँ पे बहुत सारे पत्थर है, बड़े-बड़े पत्थर है, पर उन सब पत्थरों में ये बसता है, मैं इस गाओं में दो-तीन बार कथा करनाया हूँ, तो मैं जब भी इदर से निकला हूँ, तो इसको मैंने बजा के देखा, चुकि मैं संगीत अग्य हूँ, मैं हर्मोनियम तबला, डॉलत, मैं बजाता हूँ, तो मुझे ये बजाने में बहुत अच्छा लगा, जहां तक मेरे नजरों में तो यह बहुत किम्ती पथर है, क्योंकि जो पथर अपने अपमे संगीत निकाल रहा है, और वेसे भी मांडव बादबादूर की नगरी है, रानी रूपमती की नगरी है, वेसे भी संगीत अग्ये वहाँ पे थे, तो वह सकता है कि इस्ते भी करता है इसकी आवाज हवा के द्वारा ये गाओं में आवाज जाती है तो हो सकता है कि मांडो जो है एक 83 परेटन नगरी रही उस समय पर जो उस समय पर शाषन था उस समय पर जो है अपने भई के लिए सुचना तंत्र जो है ये इसक पफद सर अ है पर्क इसमें यह है कि यह पठठर तबले में ता और धा होती है को यह कि वर पाका शवर्ब निकाल रही है अधा का स्वर्ब ये पत्तर में निकाल रहा है कि अग्य हम जैसे लोग जो है हम इसको पारंगत रूप से बजा सकते हैं तो इस पथर को प्रकर्टिक रूप तो दे नहीं है सर कि प्रकर्टि से बनावा है यह पत्थर बाजनिया गाउं के पास जो एक पाड़ी है जहां से बजने वाली पत्थर के रिपोर्ट आती रहे हैं वह जो पाड़ी है बिसिकली एक बेसाल्ट जो आगने चट्टाने होती है या लावे के टंड़ होने से वेसाल्ट गलाव होने से बनने वाली एक अ्क पयुल आई उस उस पाड़ी ये खासिथ है कि बाखी पाड़ूं उस तरह में बजने वाले पत्थर दिखाई नहीं देते हैं और उस पाड़ी के साथ खासियत यह है कि आपके अधिकांश पत्थर जो है उनका उनका सपोर्ट या पूरी तरह से जमीन के सपोर्ट के साथ नहीं है उनके प्रोजेक्टेड इससे काफी है जिसे हम कैंटी लिवर टाइप उनके साथ दूसरी जो खासियत है कि वह जो एक हमोजेनियस टाइप के जो जो मैगमा होता है उस तरह के चट्टन पत्थरों दे मिलकर बने है तो इसमें कोई क्रैक्स नहीं है उसमें कोई जिसकों परददर बोलते हैं इस तारह कि पत्तर नहीं हो तो जब उनके हम क्या करत कोई सथा है उनकी जो फिर्क्टवंसी है मुझे करती है कि पत्थर जहां से क्लैन अ-चाहसे जगड़ा होगा है जहां से सपोड मैं उसका फ्री इसा वहां से कितना लंबा है उसकी लंवाई लंबाई क्या नम्पाक्या है दूसरा जो है उसका है पीजिशन कहाल सजश्टा भारत में भी कुछ मंदिरों में इस तरह के खंबे बनाए गए गए पिलर्स जो अलग-अलग ब्यूरो रिपोर्ट डिजियाना न्यू